एक और जहां नोटबंदी को लेकर संसद में संग्राम मचा हुआ है, तो वहीं दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल और पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। आज दोनों ने ही दिल्ली के आजादपुर मंडी में एक रैली को संबोधित करते हुए पीएम मोदी के नोटबंदी के फैसले की जमकर आलोचना की। केंद्र सरकार की ओर से 500 और 1000 रुपए के पुराने नोट बंद करने के फैसले का विरोध करते हुए ममता और केजरीवाल दोनों ने ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर जमकर निशाना साधा। केजरीवाल ने सरकार की मंशा पर सवाल खड़े करते हुए कहा कि बैंकों के बाहर लाइनों में कोई उद्योगपति नहीं है, बल्कि आम आदमी है और सरकार जनता को परेशान करने में लगी हुई है। इसके साथ ही केजरीवाल ने नोटबंदी को आजाद भारत का सबसे बड़ा घोटाला करार दिया है। तो वहीं ममता ने पीएम मोदी को नोटबंदी का फैसला तीन दिन के अंदर वापस लेने का अल्टीमेटम दे दिया है। विजय माल्या के जरिए केजरीवाल ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर तीखा हमला करते हुए कहा कि पीएम मोदी ने रातों रात माल्या को हवाई जहाज में बैठाकर लंदन भेज दिया और साथ ही साथ उसके अरबों रुपए का लोन माफ कर दिया है। हालांकि रैली के दौरान जबरदस्त हंगामा देखने को भी मिला। कई लोगों ने केजरीवाल के विरोध में काले झंडे लहराए और मोदी मोदी के नारे लगाए। हालांकि रैली के बाद केजरीवाल और ममता बनर्जी आरबीआई दफ्तर के बाहर पहुंचे और नोटबंदी के विरोध में धरने पर बैठ गए। नोटबंदी को लेकर बैंकों के बाहर लंबी कतारों में लगे लोग परेशान हैं। देश में हाहाकार है। ऐसे में देखना बाकी है कि विपक्ष के तीखे तेवर के सामने सरकार क्या कदम उठाती है। देखते रहिए DB Live.